हेलो बच्चों, तो चलिए हम लोग फटाफट से बना लेते हैं 105 एंड 135 के एंगल को with the help of compass. So उसके लिए हमें सबसे पहले स्केल ले लेना है और फिर एक लाइन को ड्रॉ कर लेना है। आप लाइन को कितने भी सेंटीमीटर की लाइन को ड्रॉ कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है। एंड इस लाइन को आप, आप इस लाइन के कॉर्नर्स को पॉइंट दे देना है। ये ए है और ये बी हो गया। फिर आपको वही पुराना खेल, जब कि आपको क्या करना है, कंपास को फिट करना है, पेन को कंपास में फिट करना है एंड then एक रेड फिक्स रेडियस ले लेनी है। आपने ये फिक्स कर लिया, अब ये ऐसे ही रहना चाहिए जब तक हमारा एंगल नहीं बन जाता। तो अब क्या करेंगे, इस कंपास के टिप को पॉइंट ए पर रखेंगे, बिल्कुल सेट कर लेंगे और फिर एक आर्क लगा देंगे। हमने आर्क लगा दिया। अब हमें 105 बनाना है, तो सबसे पहले उसके लिए हमें क्या बनाना पड़ेगा, 60 डिग्री। तो जहाँ पर ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला है और वहाँ पर हम इस कंपास के टिप को रखेंगे और एक आर्क लगाएंगे और फिर ये दोनों आर्क जहाँ पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही है वहाँ पर इस कंपास की टिप को रखेंगे और एक और आर्क लगाएंगे। तो हमने, अगर आपको पता होगा कि ये कितना है, 60 डिग्री का एंगल बना रहा होगा और ये 120। क्यों? क्योंकि आपको मैंने ये पहले प्रीवियस प्रीवियस वीडियोस में पढ़ा रखा है। अगर आपको नहीं पता तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि अगर आपको 105 एंड 135 के के डिग्री के एंगल को बनाना है तो आपको ये सारे एंगल आना ज़रूरी है। तो, तो ये 20 हो गया, ये 120 हो गया और फिर यहीं पर रख करके आप बिना रेडियस को चेंज किए एक और आर्क लगाएंगे जो कि कितने डिग्री का होगा, 180 degree. 60, 60 plus 60 120, 120 plus 60 180। Okay, तो उस आ, सबसे पहले आपको क्या करना है, 60 को और 120 को बाइसेक्ट करना है। बाइसेक्ट करना है, इसका मतलब आपको पता ही होगा कि जब हम 60 और 120 को बाइसेक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है, 90 डिग्री का एंगल मिलता है। ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमें एक पॉइंट मिला, ये पॉइंट, इस पॉइंट को, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को हमें किससे, हमें पॉइंट ए से मिला देना है। इसे हम डॉटेड लाइन में क्यों किया हमने, क्योंकि हमें 90 डिग्री का एंगल नहीं चाहिए, हमें 105 डिग्री का एंगल चाहिए। लेकिन 105 डिग्री के एंगल को बनाने के लिए हमें सबसे पहले 90 डिग्री पता होना चाहिए। तो ये हमारा जो एंगल बना है वो 90 डिग्री का है। अब देखिए 90 डिग्री, अब थोड़ी सी कैलकुलेशन कर लेते हैं। 90, 90 प्लस fifteen is equal to कितना हो जाएगा, 105 डिग्री। तो 90 के बाद आपको कितना डिग्री और चाहिए, 15 डिग्री चाहिए। तो 15 डिग्री आपको चाहिए, इस तभी 105 डिग्री का एंगल आपको मिलेगा। तो यहाँ से आपको 15 डिग्री चाहिए। अगर आप जानते होगे तो यहाँ से यहाँ तक के जो एंगल था वो 60 था, तो हमने जब इसे बाइसेक्ट किया तो ये 30 और 30 में डिवाइड हो गया, तभी तो यहाँ से यहाँ तक 60 था और 60 प्लस 30 मिलकर के 90 बना था, तभी 90 बना था ये एंगल। ओके, ये 90 बना था। तो अब इस 30 को यहाँ देखिए 90, 90 में हमें 15 चाहिए, तो इस 30 को अगर हम बाइसेक्ट कर दें, थर्टीन सॉरी थर्टीन को बाइसेक्ट करेंगे तो हमें कितना मिलेगा, 15 मिलेगा। तो 13 को हम बाइसेक्ट कर देते हैं। बाइसेक्ट करने के लिए आपको कोई सर्टेन रेडियस की ज़रूरत नहीं है, फिक्स रेडियस की, तो आप कितना भी कर सकते हो, इसको आप बदल सकते हो आप, ठीक है। तो यहाँ से एक आर्क लगाएंगे, ये 90 का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन था और ये 120 का, तो 120 और 90 के बीच में 30 डिग्री आ रहा था, उसको बाइसेक्ट करेंगे तो हमें एक पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेगा यहाँ पर। ये इस पॉइंट को आप किससे मिला दोगे, ए से, पॉइंट ए से मिला देंगे हम इसे। इस पॉइंट को हम पॉइंट ए से मिला देंगे तो हमें ये जो एंगल मिल रहा है वो कितने डिग्री का एंगल है, ये हमें जो एंगल मिला है वो 105 डिग्री का एंगल बन रहा है हमारा। क्यों? क्योंकि आप यहाँ से काउंट कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक 60 था, 60 से यहाँ पे 30, 30 मिलकर के यहाँ तक 80, 90 हो गया। 90 में फिर आप इस 30 को डिवाइड किए तो 15 हुआ, 15, 19 प्लस 15 is equal to 105। तो आपको ये जो एंगल मिला है ये एंगल कितने का है, one hundred, one hundred, sorry, 105 degree का है। अब आपको बनाना है 135। अब अगर आप थोड़ा भी ध्यान दें तो आपको समझ में आ जाएगा। 135, 135 कब बनता है, जब 120 में, 120 का डिग्री का एंगल हमें बहुत आसानी से आता है बनाना, तो 120 के डिग्री के एंगल में हम 15 को ऐड कर देंगे तो 100 कितना हो जाएगा, 35, 135। तो 135 के लिए आपको क्या करना है, 15 और चाहिए, तो हम फिर अपने को आ, पे आ जाएंगे और यहाँ से यहाँ तक की जो डिस्टेंस है 120 और 80 कितना रहा होगा यहाँ इनके बीच में, 60 है। तो 60 को आप डिवाइड करोगे, बाइसेक्ट करोगे। बाइसेक्ट करने के लिए आपको क्या करना होता है, किसी भी रेडियस को ले लीजिए आप, ठीक है, आप बदल सकते हो इसमें बाइसेक्ट करने के लिए, और यहाँ से एक आर्क लगा देंगे, ठीक है। फिर इस पॉइंट पर रखेंगे, जिसको भी बाइसेक्ट करना है उस दोनों पॉइंट पे आप रख के एक आर्क लगाएंगे तो आपको जो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिलेगा ये वो क्या होगा, इसको आप डॉटेड लाइन से ले लीजिए क्योंकि आपको ये एंगल नहीं चाहिए। और अगर आप ध्यान दें तो ये आपको 150 डिग्री का एंगल मिल गया। अगर आपको 150 डिग्री बनाना है तो यहाँ पे आपको ये 150 डिग्री का एंगल बन गया है, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए यहाँ से यहाँ तक 60 था, इसको बाइसेक्ट किया आपने तो 30 और 30 में बाइसेक्ट हो गया, तो 120 और प्लस यहाँ से 30 हम ऐड कर लेंगे तो कितने डिग्री का एंगल बन जाएगा, 150 डिग्री का एंगल बन जाएगा। ओके, तो ये हमारा 150 डिग्री का एंगल है। तो अगर आपको 150 डिग्री का भी एंगल बनाना है तो आप ऐसे बना सकते हैं। 150 डिग्री के एंगल के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले 60 बनाना है, 60 के बाद 120 बनाना है, 120 के बाद 80, 180 बनाना है और 180 को बाइसेक्ट करना है। तो आपको जो ये वाला एंगल मिलेगा 30 प्लस 20 वो हो जाएगा 150 degree. Okay, now we will construct 135। तो 135 कैसे, अब इसी को आप देखिए यहाँ से, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, ये और ये यहाँ से यहाँ तक कितना डिग्री है, 30 डिग्री है। तो और यहाँ सॉरी यहाँ से यहाँ से यहाँ तक कितना है, 30 डिग्री, ठीक है। यहाँ से यहाँ से यहाँ तक 30 डिग्री है। अब 30 डिग्री को अगर हम हाफ कर दें, इसे बाइसेक्ट कर दें, चलिए बाइसेक्ट कर देते हैं। यहाँ से एक आर्क लगाएंगे, 120 पर रखकर एक आर्क लगाया। अब यहाँ पर जहाँ से हमें मिला था 115, 50 सॉरी, तो यहाँ से भी एक आर्क लगा देंगे। तो ये जो आपको पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन मिला है, ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन, तो ये 135 डिग्री का एंगल बनाएगा। कैसे, फिर से समझ लेते हैं। यहाँ तक आपका 120 था, 120 में ये यहाँ तक हम बाइसेक्ट करके 30 कर लिए थे। अब 30 को जब हाफ करेंगे तो 15 और 15 में बाइसेक्ट हो जाएगा। तो 120 प्लस 15 यहाँ तक, तो ये वाला एंगल कितना बन गया, 135। ओके, आई होप आपको ये एंगल बनाना आ गया होगा। अगर आपको इसमें कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि वन जितने भी एंगल को आप बनाते जाओगे तो उसके लिए आपको बेसिक जो angles हैं वो बनाना आना चाहिए। जैसे कि सिक्सटी, सिक्सटी से 120 बनता है, 120 से 80 बनता है, फिर 60 को बाई और 120 को बाइसेक्ट करते हैं तो 90 डिग्री मिलता है, और 90 डिग्री के बाद हमने 45 डिग्री भी बाइसेक्ट करके निकाला था इसको 30 डिग्री। ये सारे जो है angles बनाना आप पहले प्रीवियस वीडियो से देख लें तो आपको ये और अच्छे से समझ में आ जाएगा। Okay, thank you.